इतनी भूख लगी है कि पूछो मत अच्छा ठीक है तुमने कहा पूछो मत इसलिए मैं नहीं पूछोंगा जब पूछो मत कहा जाता है तो उसका मतलब होता है कि पूछों ओके सौरी मुझे पता नहीं था भूख इतनी जोर से लगी है कि पेट में साइरन बज रहा है पेट में साइरन नहीं बज रहा ये चिंगम का साइरन है वह देखो जोन आ रहा है चलो उसके साथ पकडम पकड़ाई खेलते हैं ये खेलने का टाइम नहीं उन्हें पकड़ने का टाइम है ओ ओ ओ तुम तो किसी बात का मतलब नहीं समझते मेरा मतलब उन्हें पकड़ने से ही था ने में चिंगम, इंस्पेक्टर चिंगम, चिंगम के चंगुल से बचना याम पौँसिबा, याम पौँसिबा, चिंगम सर बचके तो वो चला गया, अब पकडोगे भी या डायलोग ही मारते रहोगे चुहा दोड बिल्ली आई, चुहा दोड बिल्ली आई, चुहा दोड बिल्ली आई, चुहा और बिल्ली कहा है, हम तो जोन के पीछे हैं, चिंगम सर का मतलब है, चुहा जोन है, और बिल्ली चिंगम सर है भगा भगा के तुमने मुझे बहुत ठकाया भाग जिंगम भाग अब मेरा नमबर आया वाह बस वाह क्या कवीटा कही है एना नमबर दो कवीटा को छोलो वैन कुमा और जिंगम का पीछा करो चोर पुलीस का पीछा करेंगा पिल्ली दार चुहा आया पिल्ली दार चुहा आया अयो मा ये जा कर रहा है जी क्यों निशानर लगाया है पुल्साई अयो मा इसे कहते है जींगम साई मोटू मोटू क्या हुआ माचु जींगम सार ये क्या क्या अया मा ये क्या हो काया इसे होस्पिटल ले चेलो चल्दी एंबुल्स कुला हुँ माचु अब कुछ नहीं हो सकता यार नहीं मोटू नहीं ये नहीं हो सकता ये उपर वाले तुमेरे दोस्त को नहीं ले जा सकता उसे वापस भेज दे ऐसा क्यूं किया तुने मोटू के बिना मैं नहीं रह सकता अरे बस करो मैं और बरदास्त नहीं कर सकता तुम तुम ठीक हो गया डॉक्टर जटका ये ठीक हो गया उपर वाले ने मेरी सुनली तुम कौन हो भाई और मुझे क्यू मा रहे हो मैं कौन हूं और कहा हूं ये क्या हो गया इसे अरे मैं पतलू हूँ तुम्हारा दोस्त पतलू और ये डॉक्टर जटका है और ये घसिदाराम और ये इंस्पेक्टर जिंगम वो तो ठीक है लेकिन मेरा नाम मोटू है और लगता है चोट लगने की वज़े से इसकी आदास चली गई है मोटू मुझे देखो और बताओ मैं कौन हूँ तुम तुबले पतले टकले और एक गरीब इंसान हो ऐसा लगता है जैसे तुमने कई महिनों से खाना नहीं खाया इसे तो सच मुझ कुछ याद नहीं अब क्या करें इसे पुरानी बाते याद दिलानी पड़ेंगी तभी इसक हवा में एक बार उड़े थे यह उड़ता कैसे और यह बटन दबाने से यह उड़ने लगता है अच्छा वेरी गुड़ और यह क्या किया जोल दिसे कुछ पाकलो पुला था यह नहीं बोला था कि हाम कुछ पाकलो कुछ याद आया नहीं कुछ याद नहीं कुछ याद नहीं लेकिन खूब मजा आया ये खेल अच्छा था चलो फिर से हेलमेट पहलो मैं बटन दवाता हूँ अरी बापा हमारा हाधी पसली का कीमा बन गया और इसको मौजा आया अब कुछ याद आया हमने एक ड्रामा में सलीम अनारकली करों कुछ याद नहीं आ रहा लेकिन मजा आया फिर से नाचो ना है फिर से नाचो थोड़ा टाइम पास होगा मैं तुम लोगों का मनुरंजन करने नहीं आया उसकी याद दास्त वापस दिलाने की कोशिश कर रहा हूँ वो तु येलो फ्रोट्स का इसे खाने से तुम्हारी य ये बॉक्सर है याद है ये हम दोनों को कई बार पीट चुके हैं मोटो क्या कर रहे हो हम सब को ऊपर भिजवा होगे क्या पुरी पापा आप तो मोटू को ऊपर बाला भी नहीं बचा सकता इसके यादास जल्दी वापस लाओ फिर मैं इसका भारता बनाऊंगा थैंक्यू मोटू तुम्हें समूसे बहुत अच्छे लगते हैं खा के देखो शायद कुछ याद आजाए खुश्बूर्ट जिन्दगी का आजाए मजा जब सामने हो गर्मा गर्म समूसा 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 करने ना तक करने रहो क्या दो एक अख़ा उन आट ऊपस नहीं जा ग्या toms च desap 911 कि यादास्त वापस लाने के चक्कर में मुझे बरबाद कर दो गया बुरा मत मानो भाया बुरा कैसे नहीं मानू बरबाद तुम्हें हो रहा हुँ नहीं नहीं भूला और बाकी सब भूल गया अरे गुस्सा मत करो याद है एक बार सामने विदेशी समोसे की दुकान खुल रही थी हमने उसे खुलने नहीं दिया वरना तुम तो पहले ही बरबाद हो चुके थे मोटू को याद आ गया सब याद आ गया यह तो तुमने मुझे कुछ कुछ तो करो मोटू को करेले का जूस बहुत अच्छा लगता था इसे वो पिलाओ एकदम ठीक हो जाएगा नहीं मुझे कुछ नहीं पिना समोसे ही खिलाओ उसी से यादास दुआ पसा जाएगी ओ मोटू मेरे यार बड़े प्रा पहले वो चीज पियो जो तुमारी मोटू को उस एक्सिडेंट में सिर पर चोट लगने के कारण यादास चली गई उस जगा फिर से चोट लगीगी तो यादास वापस आजाएगी यार तुने गलत जगा पे मारा अला मैं मारता हूं यार सब याद आगया अभी पूरी तरह से याद नहीं आया होगा अब मैं इसे तब तक मारूंगा जब तक इसे पूरी तरह से सब याद ना जाए रacked तक मो дор גंर पे दो के झाओर ठाख महींद ना इसे अंजितो तक म्हल्त कि अभर पकुर टम कहतर हुगी कि वुडगी होगी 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 डिपना भी इसेश का प्रफिका